अनुछे तीन ओचार के बारे में जानकारी आसिल करेंगे अनुछे तीन ओचार भारत के राज्यों के निर्माण, उनके सीमा और नाम और उनके परिवरतन या छेत्रल के परिवरतन से सम्ण देता है अनुच्छे तीन के अनुसार, संसत बिदवारा, किसी राज में से उसका राज छेतर अलग करके अथवा दो या दो से अधिक राज्यों को मिलाकर या किसी राज छेतर को किसी राज के भाग में मिलाकर नए राज्य का निर्मार कर सकती है और साथी साथ किसी राज के छेत्र फल को घटा सकती है संसत बिदिद्वारा अनुच्छे तीन के अनुसाल और किसी राज के छेत्र फल को बढ़ा सकती है साथी साथ वह राज की सीमाओं में परिवर्तन कर सकेगी और किसी राज के नाम में भी परिवर्तन कर सकेगी कि राज्यों के नाम और सीवा जेट्र में परिवर्तन करने के प्रक्रियां इसे कार आरहे राष्ट्ठ पती की सिपारस मंत्र मंदल या मंत्रे परशद जो राष्ठ ये राश्टपती एक निश्चित समय सीमा निर्धारित कर देगा और उस निश्चित समय सीमा में बिदान मंडल राश्टपती द्वाराक प्रस्तुत बिल पर विचार करेगा यदि राजिका बिदान मंडल निर्धारित समय सीमा के अंदर अपने बिचारों या राय के साथ बिदेयक बापस नहीं भेजता है तो राश्टपती बिदेयक को संसद में परश्थुत करने की अनुवत दे सकता है दूसरी इस्तिति आती है कि यदि राज बिदान मंडल निर्धारित या जो राश्टपती द्वारा बढ़ाई के सीमा है के भीतर अपने बिचार या राय राश्टपती को भेज देता है तो भी संसद उन बिचारों या राय को मानने के लिए बाद नहीं है यदि संसद चाहे तो अपने साधारण बहुमस से राज के बिदान मंडल की जो राय होती है उसके बिरुद्या बिपरी जाकर उस राज के भूबाग नाम या सीमा आधि में परवर्तन कर सकती है इसलिए किया गया क्योंकि कोई भी राज अपनी मनमानी करते हुए बिखंडन कारी या विबाजन कारी परवरतियों को बढ़ावा ना दे सके इसके बाद अनुच्छे चार में इस बात को इसफ़ष्ट किया गया है कि यद संसद अनुच्छे दो और अनुच्छे तीन में निर्दिस्ट या दी गई किसी बिद्या कानून कि द्वारा नए राजियों के स्थापना करती है या उनके नाम या छेतिरा सीमा में परिवर्तन करती है तो समिदान की पहली और चौती अनुच्छी में जो परिवर्तन होगा तो समिदान के अनुच्छे 368 के अनुचार वह समिदान संसोदन नहीं माना जाएगा तो यह तो हुआ अनोचे तीन हो चार की ब्याख्या